हेलो क्यासे हैं आप लोग स्वागत है आपका टार्गेट लर्निंग 5 पे तो आज हम थोड़ा सा जीगे का पोरशन आपका करेंगा और इसमें जो है मैं आपको इंडियन हिस्टरी के जो है कुछ कुछ कौश्चन्स कराऊंगा ठीक है तो इंडियन हिस्टरी जासे आप ये ट भी आता है ना तो आप बड़े अराम से कर ले जाओगे क्यों क्यों कि सब को पता है चलो exact date मानता हूं कि 13 अप्रेल आपको नहीं पता होगा लेकिन अप्रेल केरला का फेस्टिवल है पोंगल आपका कहा का है तमिल नाडू का है और मकन संकरांती कब होता है 14 या 15 जनवरी के दिन पर होता है तो ये तीन आप्षन तो ऐसी ऐलिमनेट हो गया है बसता क्या है बैसाखी तो बैसाखी वाले दिन जो है आपका जलियां वाला बाग हुआ था अगरा आप देखिए बेगम हजरत महल ठीक है ये जो आपका 1857 का रिवॉल्ट हुआ था न उस रिवॉल्ट के बारे में ये कोश्चन है उस रिवॉल्ट के बारे में आपको एक छोटी सी जनकार ये देदू कि वो जो रिवॉल्ट था वो आपका सक्सेस क्यों नहीं हुआ उसका simple सा reason ये था कि mainly focus था वो North India में बंगाल, UP, बिहार, पंजाब, ठीक है थोड़ा बहुत, राजिस्थान वगरा थोड़ा बहुत ये South India, Central India में भी थोड़ा बहुत था तो South India, Western India में बिलकुल नहीं था ठीक है और उसके बास सब अपने अपने region में लड़ रहे थे, North India भी पूरा एक साथ एक region में नहीं लड़ रहा था दिल्ली अलग लड़ रहा था, कानपूर अलग था, जहांसी अलग था, सब अलग था तो सबसे पहला कि एक ही region लड़ रहा था, यानि कि मोटे तोर पे North India, West India, East India, कुछ हद तक और South India, Central India नहीं था, ठीक है, और दूसरा region अपने अपने लिए लड़ रहे थे, और पूरा एक साथ नहीं लड़ रहे थे और कोई proper planning नहीं थी, ठीक है, तो इस पर question आता है कि कौन-कौन से leader, कौन-कौन सी जगह से लड़ रहे थे तो यहां पर पूछा गया बेगम हजरत महल, कहां से lead कर रही थी लड़ाई को, तो इसका अंसर है आपका क्या इसका अंसर है आपका लखनव, जहांसी से आप सबको पता ही है, बहुत बड़ा नाम है, रानी लक्ष्मी भाई, ठीक है, रानी लक्ष्मी भाई आपसे कहां से थी, जहांसी से lead कर रही थी उसके बाद आपका कानपूर से कौन लीट कर रहा था ये बताओ कानपूर से लीट कर रहे थे नाना साहिब ठीक है और बिहार के जस्पूर पे भी एक कोशन बनता है वहां से कौन थे बिहार का जो जस्पूर है वहां से कौन से कुमर ठीक है? बिहार के जस्मूर से आपका कुमर सिंग है ठीक है? अगला question हाँ ठीक है अगला question में आप दोखो नाम पूछ लिया है ठीक है तो इसमें पूछा है कि not इसमें देखो question में आप ध्यान देखो not यानि कि किनोंने participate actively नहीं किया था indirectly तो बहुत लोगों ने किया था, actively नहीं किया था तो देखो नाना साहिब का मैंने आपको बताई दिया है रानी लक्षमी बाई, कुमर सिंग का जगदीशपूर बिहार से बताई दिया है ठीक है, तो इसमें कौन बचे, मंगल पांडे तो मंगल पांडे ने जो किया था, वो अपनी ही रेजिमेंट में जाहिर सी बात है, पंडित आदमी है तो मास जो बंदू कुस्ता में होती थी, उसमें कहा जाता था कि पिग और काव का जो मास है, तो उस पे इन्होंने विद्रो किया था अपने धरम के उपर, कि मुझे मास किला दिया गया है, जो गोली होती थी, निकालने के लिए तो उसके बाद जो यह अपनी रेजिमेंट जो है, मेरेट से लेके दिल्ली आये थे तो यानि कि यह आर्मी में किया था, ऐस आ सिविलियन पर तोर पे नहीं किया था तो हमारा जो एप है न, एप, वो एप का नाम ही सेम है, जो यह चैनल का नाम है न, टार्गे लर्निंग 5 इसी नाम से एप भी है, ठीक है, यह सबसे उपर टार्गे लर्निंग 5 दिख रहा है और इसमें अगर आप जाएंगे तो गूगल प्ले स्टोर पे आपको थोड़ा धोड़ने में दिक्कत होगी तो एप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बिलोँ में है, डिस्क्रिप्शन में है नीचे तो आप वहाँ से लिंक पे क्लिक करके जो है एप डाउनलोड करिए, होगा प्ले स्टोर पे ही बट प्ले स्टोर में अगर आप सर्च करेंगे तो दिक्कत आएगी तो यह जो असोका बैच है हमारा, यह आपका 15 अप्रेल से लाँच हो रहा है, ठीक है तो यह आप बैच में जितनी जल्दी एन्रोल कर लेंगे, आपके तयारी उतनी ही अच्छी होगी तो अगला कॉश्चन आप देख सकते हैं कि इसमें पूछा गया देखो, इसमें अगर बात करो गया, आप डांडी मार्च यह भी गांधी जी के द्वारा खिलाफत मुमेंट में जो हिंदू और मुस्लिम में जो अच्छा जो गंजोड बना गया था, वो भी गांधी जी द्वारा सिविल डिसोबिंड में भी गांधी जी थे, ठीक है, कुट इंडिया में भी गांधी जी थे बट इसमें कोश्चन क्या पूछा गया है, वो ध्यान दो कि कौन सा स्टार्ट क्या गया था, जिसमें बिटिशर से कहा गया था कि आप भारत छोड़ो भारत to leave इंडिया, यानि कि भारत छोड़ो आंदोलन, quit इंडिया मुमेंट तो quit India moment कौन सा है आपका ये है quit India moment कब शुरूआ था 9 अगस्त को लगबग शुरू होने वाला था तो मान के चलो 8 और 9 की रात को जितने ही बड़े बड़े लीडर थे 1942 में उनको Britishers arrest कर लेते हैं जो first line of leadership होती है मादमा, गांधी, पंडित, नहरू ठीक है ये जो बड़े बड़े लीडर थे सबको arrest कर लिया गे तो जो second line थी JP, Jai Prakash Narayan, Aruna Asaf Ali इन लोगों ने moment को फिर आपका लीड किया और जो app है हमारी जैसा आप देख रहे हो ये app का हमारा क्या है? sign है app के उपर ये sign है, ठीक है? अगला question आप देखो during British rule हर्याना become the part of Punjab बाद में separation हुआ था वो हुआ था आपका 1966 में वो बात अलग है बट यहाँ पूछ रहा है कि हर्याना को Punjab का part कब बनाए गया था अब आप देखो simple सी कहानी सबसे पहले तो इंडिया के उपर जो राज करा था EIC ने राज किया था East India Company, कभी आपने सोचा है एक company पूरे के पूरे हिंदुस्तान पे कबजा कर गई ऐसा कैसे हो गया और वो भी ऐसी company जो की सास समुंदर पार Britain शाई थी और उसने पूरे के पूरे हिंदुस्तान इंडियन सब कॉंटिनेंट पे कबजा कर लिए आप सोच रहे हो कि आपके घर में किसी मतलब दस्वें राज से कोई आदमी आया और आपके घर में कबजा करके आप ही के पैसे लूट के आप ही को मार पीट रहा है ऐसा हुआ है इंदुस्तान के साथ कहानी बड़ी इंट्रेस्टिंग है कभी कहोगे तो बताऊंगा इसमें जो आप देखो इस्ट इंडिया कंपनी जो आई थी उससे पहले इस्ट इंडिया कंपनी का रास था और 1858 में जो आपका गौर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट 1858 पास हुआ जिसके बाद क्या हुआ ब्रिटिश रूल आ गया तो 1858 में जब यह पास हुआ था तो उसी टाइम पे हुआ था क्या हुआ था हर्याना जो है पंजाब का पार्ट बन गया था जाईर सी बात है उससे पहले तो 1857 में तो रिवोल्ट चल ला था उधर तो कुछ होगा नहीं और 1919 में तो टाइम बहुत आगे निकल गया उस समय तो चीज़े बहुत सही वह आती है और आजादी के टाइम पे तो यह सब होगा नहीं क्योंकि वहाँ पे बहुत चीज़े खराब भी चल रही थी पार्टिशन हुआ था तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे 1858 जब गौर्मेंट ऑफ इंडिया पास किया गया था अगला क्वेशन आप देखो 1757 मतलब अगर मैं आपको बताऊं तो जो इस्ट इंडिया कंपनी थी न उसका एक बहुत बड़ा उसको बेनिफिट मिला था कब 1757 बैटल अफ प्लासी बंगाल के पास में जब वो बैटल अफ प्लासी जीत गए 1757 अब देखो आने को तो वो 1600 में आये थे ठीक है और लगबख 1707 तक 1707 तक मुगल अंपायर बहुत तगड़ा हुआ करता था औरंग जेब जो था उसके राज तक मुगल अंपायर तगड़ा था औरंग जेब के बाद फिर चीजे खराब होना शुरू करी और उसके बाद जो है चीजे बहुत खराब होती चली गई तो उसके बाद जब औरंग जेब का साशन खर्दम हुआ तो कुछ टाइम बाद इन्होंने अपनी गणित लगाई और 1757 में इन्होंने क्या करा कि जो मीर जाफर था ये नाम दे रखा है मीर जाफर जो था ये सेना पती था सिराजु दोला का इसको अंग्रेजों ने अपने साथ मिला लिया क्लाइफ करके अंग्रेज था उसने अपने साथ मिला लिया और जाइसी बाद है जब सेना पती ही आपका मिल गया तो भाई सेना की कमांड गई तभी आप सोचो लगबग 15 से 20 हजार की सेना और उन्होंने 1000 लोगों से हार गए मतलब अगर एक एक हाथ भी छोड़ा जाए तो आदमी 15-15 थपड 20-20 थपड पड़ेगा तो ऐसी पलड जाए तो 20 हजार की सेना 10 हजार की सेना से आर गई कैसे आर गई धोखा दे दिया था मीर जाफर ने ठीक है तो पहली लड़ाई जो जीते थे 1757 की जीते थे और दूसरी जीते थे 1764 बकसर की लड़ाई बिहार, 36 गड़ का एरिया है उसके पास ये दोनों लड़ाई जब वो जीत गया तो उनका अपना एक हिसाब से किला बन गया उसके बाद तो ये किले शर्वाब को और उसके बाद जब ये हार गया तो बंगाल का नवाब मतलब ये सही आंसर असौर, फासर ये II संही है ठीक है सिराजु दौला बड़घ्ब शिराजु दौला हार गया तो फिर क्या करा गया? फिर जो है मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया गया और मीर जाफर ने कहा कि हम तुमको इतने छूट देंगे ये देंगे वो देंगे बाद में अंग्रेज इससे खुश नहीं हुए तो उन्होंने क्या करा कि इसको हटा के मीर काजिम को बना दिया अगला question क्या है in the four session of international congress held in 1888 पहला session का भेल्ड हुआ था 1885 से session held हो रहे हैं ठीक है 1888 में जो session held हुआ था कहां पे हुआ था ये session अलाबाद में तो पूछा क्या है who of the following national leader represent हिसार हिसार का मतलब क्या हो गया हर्याना हर्याना को किसने represent किया था जाइर सी बात है लाला लाचपतरा इसका सही answer होगा ठीक है हाँ तो ये देखो इंडस बैली civilization से बहुत अच्छा question है कि आपकी civilization है कौन सी civilization है ये वाली ये सारी civilization है और ये सारी नदिया है पहले सारी की सारी civilization जो नदियों के पीछे नदियों के किनारे जो है बसी थी तो लोथल कहां पे है लोथल ये देखो लोथल आएगी कहां पे भोगवा नदी पे ठीक है उसके बाद मोहन जोदलो कहां पे आएगी ये आएगी इंदस सतलज पे ठीक काली बंगन कहां पे आएगी रोपड आपकी कहां पे आएगी सतलज पे ठीक जो आपकी काली बंगन यह कहां पे आएगी घगगर पे और हरपा जो है आपकी कहां पे आएगी रावी पे तो पहला ओप्शन देखें A5 यानि कि A5 ठीक है B4 काली भंगन कहां पे जा रहा है गगर पे C2 रोपड सतलज D3 खडपन कहां पे जा रहा है रावी पे E1 मोहन जोदडो इंदस अरे यह तो पहला ही आंसर आपका सही हो गया ठीक है तो यह आप याद रखना लोथल भोगवा नदी काली भंगन आपका कहा इस्टिसमें से दो तो याद दी होंगे एक तो आपका मोहन जोदडो यह कहां पे है इंदस पे और दूसरा आपका हडपा जो की रावी नदी पे है ठीक है अगला आप देखो चनाब को जो वेदिक पीरेड है उसमें चनाब नदी का क्या नाम था उस समय इसका नाम था अस नहीं में ठीक है तो यह आपके जो है कॉस्चन जो थे सारे हो गए हैं तो यह इंपोर्टन कॉस्चन है थोड़े से इसमें आपको टफ भी मिलेंगे वह आप अपने हिसाप से देख लेना याद कर लेना और जितने भी स्टुडेंट यहां पे तयारी कर रहे हैं उनको तो म अनलोड कर सकते है और यह जो आप नीचे देख रहे हैं यह अप के ऊपर का жmış साइन है ठीक है लोगो है तो यह अप है और इसी नाम से जो है इसी बैस से आपका कोर्स है तो आप कोर्स ले सकते हैं तो उम्मीद है आपको वीडियो ये पसंद आएगी और जो भी आपकी प्राब्लम है नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट कर सकते हैं थैंक यू